तो दोस्तों Realme की नंबर सीरीज इंडिया में काफी जादा पॉपुलर है तो अगर आप Realme के अपकमिंग फोन या फिर आल राउंडर स्मार्टफोन का बेट कर रहे हैं तो आल राउंडर मतलब जिसका कैमरा जबरदस्त हो, प्रोसेसर तगड़ा हो, बैटरी भी बड़ी मिल जाए और डिस्प्ले क्वाल्टी भी टॉप नूज देखने को मिल जाए तो दोस्तों ऐसे ही दो स्मार्टफोन स्पॉर्ट हुए हैं Realme 9 और Realme 9 Pro दोस्तों जान लेते ही सबसे पहले इनकी हाइलाइट इस्पेक्स के वारे में तो यहां मिलने वाला है आपको एक स्वाट मेगाफिक्सल का क्वार्ड रियर कैमरा जिसमें आप 8K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इसी के साथ ही 3D फोटो और वीडियो कैप्चर कर सकते हैं और साथ ही आपको मिलने वाला है कॉलकूम की तरफ से स्नैप डेगन 768G मोबाइल प्रोसेसर जो की 5G को सपोर्ट करता है जिसमें की आप PUBG, Free Fire, Call of Duty यैसे High Graphic Game खेल पाओगे और यहां आपको मिलने वाली है 6000 MHz की बैटरी और यहां आपको मिलने वाला है 6.43 का सुपर एमुलेटिट पैनल तो दोस्तों बहुत कुछ मिलने वाला है इस Realme 9 की सीरीज में दोस्तों हम बात करेंगे आज यहीं Realme 9 सीरीज के स्मार्टफोन की प्राइज और स्पेसिफिकेशन के बारे में तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से प्लीज एक चोटी से रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक सेर सब्सक्राइब करें ताकि मैं आगे भी और अच्छी वीडियो बना सकूं दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में तो यहाँ पर आपको back side में 108 MP का quad rear camera देखने को मिलने वाला है जिसके साथ आपको Sony का upcoming sensor देखने को मिल जाएगा तो इसके साथ ही आपको 8 MP का wide angle और 2 MP का micro और इसी के साथ 2MP का 3D वीडियो और पिक्चर करने के लिए मिल जाएगा तो इसी के साथ ही आप इसमें 8K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहां पर आपको डूल व्यू वीडियो रिकॉर्डिंग का उप्सन मिलेगा जिसमें कि आप AI color-ported वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं इस smartphone के front panel की जिसमें कि आपको 64MP का selfie camera देखने को मिल जाएगा जिसमें आप आसानी से 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जिसमें आप ported shots और face beauty shots ले सकते हैं तो बात करें इसके display की display का बताने से पहले दोस्तों वीडियो बहुत महने से बनती है तो प्लीज चैनल को subscribe करें और like भी जरूर कर दें तो यहां पर आपको 6.4-inch का full HD plus emulated display देखने को मिलने वाली है जो कि दोस्तों 120Hz के refreshing rate के साथ आता है तो display की color quality को improve करने के लिए इसमें 16.7 million color का इस्तमाल किया गया है और यहां पर आपको in-display fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा तो अब बात कर लेते हैं इस smartphone के battery lab के बारे में तो इसमें 6000 MHz बैटरी आपको देखने मिल जाएगी इसके साथ 50W का first charger C-type के साथ देखने को मिल जाएगा इसके साथ 3.5 का audio jack mic देखने को मिल जाएगा इसके साथ story speaker का support की देखने को मिल जाएगा दोस्तों बात कर लेते हैं इसके processor के वारे में इसमें Qualcomm की तरफ से Snapdragon 768G 5G's processor देखने को मिल जाएगा जिसमें की आप PUBG, Free Fire, Call of Duty जैसे high graphics game आसानी से खेल सकते हैं तो बात की जाए इसके operating system की जिसमें Android 11 का update आपको मिल जाएगा जिसके साथ इसका interface Realme का U.Q 2.0 देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको phone dedicated slot के साथ मिल जाएगा जिसमें आप 2 SIM एक memory card लगा सकोगे तो बात करें अगर इसके RAM ROM की तो यह mobile आपको तीन variant में देखने को मिल जाएगा जिसमें 4GB, 64GB, 6GB, 128GB और 8GB, 128GB तो यहाँ आपको एक बात और बता दूँ की जो Realme 9 है वह Diamond City 800 के साथ आएगा जो की एक 5G chipset है बात कर लेते हैं इस smartphone के design की यहाँ पर back side में glass back देखने को मिलता है जिसकी design बहुत ही amazing देखने को मिलती है और back side पर quad rear camera और वहीं नीजे साइड इसमें C type charger 3.5 jack support देखने को मिल जाता है बात करते हैं इस smartphone की pricing और launching date के बारे में तो बात करें इसके launching की तो यह smartphone आपको November के first या second week तक देखने को मिल जाएगा तो बात करें इसके price की तो जो Realme 9 का price है वह है आपको 14-15,000 तक की बीच में मिल जाएगा और वहीं Realme 9 Pro 20-25,000 तक की price के बीच में देखने को मिल जाएगा बस इसमें थोड़ा से difference रहेगा कि जो Realme 9 है उसमें 64MP quad rear camera और जो Realme 9 Pro है उसमें 108MP quad rear camera देखने को मिल जाएगा और 5G connectivity दोनों के साथ रहेगी तो दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेट करके बताएं थैंक्स फर वचिंग कर दो